अस्सलाम वालेकुम students, I am your chemistry teacher Professor Shahbaz. Dear student, आज का जो हमारा टॉपिक है वो बहुत आसान है, जूनियर क्लासेस में भी हम उसको पढ़ के आए हैं, named as Down's Cell. Dear students, इस सेल के अंदर आपको Sodium मेटल की एक्सट्रैक्शन पढ़ाई जाएगी, किस तरह से हम Sodium मेटल को एक्सट्रैक्ट करते हैं from NaCl। So let's move toward light board. Ji students, lecture को स्टार्ट करते हैं Down's Cell. Students, आपने नाइन्थ और फर्स्ट ईयर में भी Down's Cell के बारे में पढ़ा है। तकरीबन, अ, अभी जो हम टॉपिक पढ़ेंगे उसमें कुछ ज़्यादा डिटेल शामिल नहीं है, ऑलमोस्ट वही चीज़ें हैं जो आपने प्रीवियस क्लासेस में पढ़ी हैं, एक दो बातें चेंज होगी वो हम देखेंगे। स्टूडेंट, सबसे पहले तो Down's Cell का जो ऑब्जेक्टिव है वो देखेंगे कि किस पर्पस के लिए Down's Cell इस्तेमाल होता है। सो स्टूडेंट्स, एक ही पर्पस है इसका, Sodium मेटल को एक्सट्रैक्ट करते हैं हम फ्रॉम NaCl। तो स्टूडेंट, NaCl जो एक टेबल सॉल्ट भी है, हम उस NaCl में से Sodium मेटल को एक्सट्रैक्ट करते हैं और उस Sodium मेटल का फिर हम डेली लाइफ में यूज़ करते हैं। डिफरेंट तरह की, अ, इलेक्ट्रिकल अप्लायंस हैं जिनमें Sodium मेटल यूज़ होती है, डिफरेंट केमिकल रिएक्शंस में Sodium मेटल को एज अ रिएक्टेंट भी यूज़ किया जाता है। इसके मल्टीपर्पज़ हैं। सो Students, ऑब्जेक्टिव तो समझ आ गया, अब इसका प्रिंसिपल समझते हैं। ये जो Down's Cell है ये किस प्रिंसिपल पे काम करता है। स्टूडेंट, इसका प्रिंसिपल बहुत सिंपल है, electrolysis of molten NaCl। Student, molten NaCl की हम इसमें से इलेक्ट्रोलिसिस करवाएंगे। अब मोल्टन का मतलब क्या होता है, जो भी चीज़ मेल्टेड फॉर्म में होगी वो मोल्टन फॉर्म है। तो स्टूडेंट, सबसे पहले आप लोग ये जानते हैं कि NaCl solid state से लिक्विड स्टेट में यानी कि मोल्टन फॉर्म में जब उसको लेके आना है तो उसके लिए आपको 801 डिग्री टेम्परेचर, 801 डिग्री टेम्परेचर देना पड़ेगा, क्योंकि NaCl का यही मेल्टिंग पॉइंट है और इसी टेम्परेचर पे वो मेल्ट होगा। डियर Students, 801 डिग्री जो मेल्टिंग पॉइंट है, it is quite high melting point. So इतने हाई मेल्टिंग पॉइंट पे फ्यूल भी बहुत यूज होगा, और दूसरा इतने हाई मेल्टिंग पॉइंट पे लिक्विड NaCl के कुछ पार्टिकल इवेपोरेट होते हैं और इवेपोरेट होने के बाद वो एयर में मिलने के बाद एक फोग बनाते हैं और उस फोग को स्टूडेंट्स मेटालिक फोग भी कहा जाता है और ये स्किन के लिए बहुत डेंजरस होती है। सो, हम Down's Cell के अंदर NaCl के मेल्टिंग पॉइंट को रिड्यूस करेंगे अगर हमने रिड्यूस ना किया तो NaCl 801 डिग्री पे मेल्ट होने के बाद मेटालिक फोग भी प्रोड्यूस करेगा और इकोनॉमिकली ये प्रोसेस बहुत एक्सपेंसिव हो जाएगा। सो डियर Students, हम क्या करते हैं, हम 60% calcium chloride and 40% NaCl को मिला के मिक्स करते हैं। Students, अब होता क्या है कि कैल्शियम क्लोराइड NaCl में जैसे ही उसको हम ऐड करते हैं और इनको इकट्ठा गर्म करते हैं तो ये NaCl की स्ट्रक्चरल, स्ट्रक्चरल अरेंजमेंट को डिस्टर्ब कर देता है। अब स्ट्रक्चरल अरेंजमेंट डिस्टर्ब होने की वजह से NaCl जल्दी मेल्ट हो जाता है और 600 टू 601, कुछ टेक्स्ट बुक में इसको या कुछ लिटरेचर की बुक्स में इसको 600 लिखा हुआ है और कुछ में 601 लिखा हुआ है, आप कोई भी लिख सकते हैं। सो Students, 801 डिग्री की बजाय हमने NaCl को 600 या 601 डिग्री पे ही मेल्ट करवा दिया 60% कैल्शियम क्लोराइड ऐड करने से। होगा क्या कैल्शियम क्लोराइड के ऐड करने से कि NaCl की स्ट्रक्चरल अरेंजमेंट चेंज हो जाएगी। क्या चेंज आएगा? NaCl के अंदर अरेंज्ड पार्टिकल्स लूजली बाउंडेड होंगे, लूजली बाउंडेड हो जाएंगे। लूजली बाउंडेड होने का मतलब उनमें इंटरेक्शंस वीक हो जाएंगी, जिससे उनका मेल्टिंग पॉइंट चेंज हो जाएगा। सो Students, अब ये वो एरिया है, आप ये डायग्राम ज़रा इसको समझने की कोशिश करें। इस डायग्राम के अंदर सबसे पहले अगर मैं इसकी कंस्ट्रक्शन समझाऊं, अ, उससे पहले मैं ये NaCl ऐड कर लूँ, फिर मैं इसकी कंस्ट्रक्शन समझाता हूँ आपको। Students, ये जो मैंने एरिया हाईलाइट किया है, ये आपने इसमें NaCl पोर कर दिया। जी Students, कंस्ट्रक्शन एंड वर्किंग में सबसे पहले हम इसकी कंस्ट्रक्शन समझ लेते हैं। Students, सबसे पहले एक आपको ये आउटर बाउंड्री नज़र आ रही है, it is made by cement और इन सम केसेस वुड के साथ भी इसको बनाया जाता है, लेकिन कमर्शियली हम इसको सीमेंट से ही बनाते हैं। Students, इसके अगर आप इनसाइड व्यू देखें तो आपको एक डोम नज़र आ रहा है, यानी गुंबद नज़र आ रहा है। उस डोम के इनसाइड आपको एक ह्यूज प्लग नज़र आ रहा है। This plug is made by ग्रेफाइट। ये ग्रेफाइट का बना होता है। हम इस प्लग को बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट करते हैं और ये प्लग हमारे लिए एज एनोड काम करता है। ये प्लग हमारे लिए एज एनोड काम करता है। स्टूडेंट्स, इस डोम के अंदर ये जो प्लग है इसके साइड पे एक सर्कुलर बार नजर आ रहा है आपको, जो कि आपको इस डायग्राम में तो नजर नहीं आ रहा, लेकिन स्क्रीन पे आप जो डायग्राम देख रहे हैं उसमें आपको ये क्लियरली नजर आ रहा है कि इस एनोड के अराउंड एक सर्कुलर बार है जिसको मैंने पिंक कलर से शो किया है। जी स्टूडेंट्स, ये जो सर्कुलर बार है या तो ये कॉपर का बना होगा या ये आयरन का बना होगा। इसका क्या काम है आगे वर्किंग में समझेंगे। अब इस सर्कुलर बार के सामने इस तरफ टर्मिनेटर्स लगे हुए हैं, यानी कि जो टर्मिनेट करेंगे मटेरियल को बाहर की तरफ। अब ये जो टर्मिनेटर्स हैं ये स्टूडेंट्स आयरन यानी लोहे के बने होते हैं। स्टूडेंट्स, ये तो थी इसकी कंस्ट्रक्शन। अब हम इसकी वर्किंग को समझते हैं, ये काम कैसे करेगा। जी स्टूडेंट्स, वर्किंग के लिए सबसे पहले हमने क्या किया, हमने इसमें थ्रू दिस होल NaCl पोर कर देंगे। कौन सी फॉर्म में? मॉल्टन फॉर्म में। और वो भी कौन से डिग्री पे मेल्ट किया हमने? 600 डिग्री पे। स्टूडेंट्स, जैसे ही NaCl हम इसमें पोर करेंगे तो NaCl इसमें NaCl चूँकि मेल्टेड फॉर्म में है तो Na plus and Cl minus की फॉर्म में आएगा। टू टाइम्स लिखेंगे तो two Na plus and two Cl minus. So students, ये जो आपको हाईलाइटेड एरिया नज़र आ रहा है ग्रीन कलर का, इस हाईलाइटेड एरिया की बात करें तो इसमें Na plus ions हैं और Cl minus ions हैं। जी स्टूडेंट्स, अब वर्किंग कैसे होगी? सबसे पहले हम एट एनोड जो कि बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से कनेक्ट है, we all know that anode पे ऑक्सीडेशन प्रोसेस होगा। जी स्टूडेंट्स, अब पॉजिटिव आयंस जो हैं वो तो नेगेटिव की तरफ ट्रेवल करेंगे, बट जो नेगेटिव आयंस हैं वो पॉजिटिव की तरफ ट्रेवल करेंगे, यानी एनोड पे टू सी एल माइनस आएगा और अपने अंदर मौजूद दो एक्स्ट्रा इलेक्ट्रॉन्स को लूज करेगा और उसके बाद क्लोरीन गैस में चेंज हो जाएगा। So students, loss of electron is called oxidation. ये आप लोगों ने छोटी क्लासों में पढ़ा है। सो स्टूडेंट्स, ऑक्सीडेशन का प्रोसेस शो करेगा, इलेक्ट्रॉन लूज करेगा और क्लोरीन गैस लिबरेट होगी। सो स्टूडेंट्स, यहाँ से जिस रास्ते से आपने NaCl को मोल्टन फॉर्म में ऐड किया था उसी रास्ते से क्लोरीन गैस इजेक्ट कर जाएगी।
बाहर निकल आएगी। जी स्टूडेंट्स, अब ये कॉपर या आयरन की जो सर्कुलर बार है इसका क्या काम है? इसका ये काम है कि ये मोल्टन फॉर्म के अंदर जो Na प्लस आइंस हैं उनको इस एरिया में परमिट करेगी, यानी कि Na प्लस आइंस इस एरिया में आ जाएंगे। जी स्टूडेंट्स, इस एरिया में जो हमारे पास आयरन का टर्मिनेटर है, ये आयरन का टर्मिनेटर जो कनेक्ट है बैटरी के नेगेटिव के साथ। स्टूडेंट्स, बैटरी का जो नेगेटिव है जो कि टर्मिनेटर से कनेक्ट है, दिस इज कॉल्ड कैथोड। अब हाइडिंग देंगे रिएक्शन एट कैथोड। जी स्टूडेंट्स, कैथोड पे Sodium आयंस आएंगे जो कि मोल्टन फॉर्म से डिफ्यूज करके बार को क्रॉस करेंगे जो कि कॉपर और आयरन की बनी हुई है। स्टूडेंट्स, यहाँ पे एक बात समझना बड़ा ज़रूरी है कि ये कॉपर या आयरन की ये जो सर्कुलर बार है ये गॉज यानी परफोरेटेड होगी। गॉज यानी कि जालीनुमा परफोरेटेड फॉर्म के अंदर ये बार होगी जिसमें से सी एल माइनस तो प्लग के पास ही रहेगा और इस प्लग में से वो इलेक्ट्रॉन को, अ, लूज करेगा, ऑक्सीडेशन का प्रोसेस शो करेगा और क्लोरीन गैस बन के बाहर आ जाएगा। लेकिन ये जो सर्कुलर बार है Na प्लस आयन को परफोरेशन होने की वजह से पास कर देगा, यानी कि इस सर्कुलर बार का एक और काम जो हमें समझ आया यहाँ पे, to separate both Na plus ions and Cl minus ion. Cl minus ion students ultimately आपने देखा कन्वर्ट हो चुके हैं क्लोरीन गैस के अंदर। अब ये जो Na प्लस आयंस हैं स्टूडेंट्स, ये क्या करेंगे, एनोड से आने वाले इलेक्ट्रॉन जो कैथोड पे आएंगे और we all know that cathode पे रिडक्शन का प्रोसेस होता है। सो स्टूडेंट्स Na प्लस क्या करेंगे, इलेक्ट्रॉन को गेन करेंगे। इलेक्ट्रॉन को गेन करने के बाद Sodium मेटल में कन्वर्ट हो जाएंगे। अब ये जो Sodium मेटल है ड्यू टू हाई टेम्परेचर, चूंकि आप ये सारा प्रोसेस एक हाई टेम्परेचर पे ऑपरेट कर रहे हैं, तो ये Sodium अभी मोल्टन फॉर्म के अंदर ही बनेगी। सो, ये जो टर्मिनेटर है यहाँ बनने वाली Sodium मोल्टन फॉर्म में जो है उसको टर्मिनेट यानी कि बाहर इजेक्ट करेंगे सिस्टम से बाहर, और यहाँ पे हम इसको परकुलरेट यानी कि कैच कर लेंगे। सो स्टूडेंट्स, कैथोड पे क्या होगा कि Sodium मेटल यानी कि Sodium आयंस इलेक्ट्रॉन को गेन करेंगे और Sodium मेटल जो कि मोल्टन फॉर्म में है उसमें कन्वर्ट हो जाएंगे और ये टर्मिनेटर से Sodium मेटल बाहर आ जाएगा जिसको हम कैच कर लेंगे यानी कैप्चर कर लेंगे। सो डियर स्टूडेंट्स, अब इस पूरे प्रोसेस के अगर हम एडवांटेजेस देखें, फवाइद देखें, तो स्टूडेंट पहला फ़ायदा, metallic fog is not produced. जो मेटालिक फोग है वो प्रोड्यूस नहीं हुई। अब क्यों मेटालिक फोग प्रोड्यूस नहीं हुई? क्योंकि हमने NaCl के मेल्टिंग पॉइंट को 801 से रिड्यूस करवा के 600 पे कर ली है, जिससे इकोनॉमिकली भी हमें फ़ायदा होगा और फोग भी प्रोड्यूस नहीं होगी। Liquid sodium can easily collected at 600 degree, क्योंकि 600 डिग्री पे ये जो सोल्यूशन है उसमें Sodium मॉल्टन फॉर्म में मिलेगी और मॉल्टन फॉर्म से इजीली सिस्टम से टर्मिनेट हो जाएगी, बाहर आ जाएगी। Material is not attacked by the product of electrolysis. Students, एक तो प्रोडक्ट है क्लोरीन जो कि इजेक्ट कर गई है, और दूसरी प्रोडक्ट है Sodium मेटल सॉलिड फॉर्म में जो कि सिस्टम से बाहर आ गई है। सो प्रोडक्ट जो इलेक्ट्रोलिसिस की हैं वो ऑपरेटर्स को बिल्कुल भी डैमेज नहीं करेंगी। सो ये Students इसके एडवांटेजेस हैं। डियर Students, अब आपके दिमाग में एक सवाल आ रहा है कि सर अगर देखा जाए तो ये मोल्टन फॉर्म का जो मटेरियल इसमें शामिल किया था, हमने इसमें कैल्शियम क्लोराइड भी ऐड किया है। सो इसका मतलब है कि कैल्शियम क्लोराइड भी आयोनाइज होगा और आयोनाइज होने के बाद कैल्शियम आइंस में एंड क्लोराइड आइंस में टूटेगा। चलें, क्लोराइड आइंस तो कॉमन है, क्लोरीन गैस की फॉर्म में रिलीज हो जाएंगे। सो कैल्शियम आयन का क्या होगा? यानी कि समझ ही आता है कि calcium ions and sodium ions के दरमियान में कंपटीशन है, क्योंकि दोनों पे पॉजिटिव चार्ज है, दोनों कैथोड पे जाना चाहेंगे और दोनों कैथोड पे जाके इलेक्ट्रॉन को गेन करना चाहेंगे, क्योंकि रिडक्शन प्रोसेस होता है कैथोड पे। सो डियर स्टूडेंट, अब आपके सामने एक टेबल नजर आ रहा है। Students, अब टेबल से ये बात आप क्लियरली पता करवा सकते हैं कि Sodium का रिडक्शन पोटेंशियल कैल्शियम से बेटर है। सो कैल्शियम रिड्यूस होने के लिए कैथोड पे नहीं जाएगा, उसके हिस्से का कौन जाएगा? Sodium, क्योंकि Sodium का रिडक्शन पोटेंशियल जो है वो कैल्शियम से बेटर है। सो Sodium कैथोड पे जाएगा, इलेक्ट्रॉन गेन करेगा और इलेक्ट्रॉन गेन करने के बाद Sodium मेटल में कन्वर्ट होगा, कैल्शियम आइंस की फॉर्म में ही रहेगा। सो कैल्शियम का कोई काम नहीं है कि वो कैथोड पे जाए, उसकी जगह Sodium जा रहा है due to their higher reduction potential. So dear student, इस पूरे प्रोसेस से जो हमें Sodium मेटल मिलती है वो 99.9% प्योर होती है।
I really hope students Down cell आपको समझ आ गया है, कोई इसमें लंबी चौड़ी बात नहीं है, दो चार बातें जो नई है प्रीवियस क्लास से हमने उसको डिस्कस कर लिया। इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में हम नेल्सन सेल को पढ़ेंगे, जिसमें हम NaCl को ही यूज़ करेंगे, बट NaCl को एक्वस फॉर्म में यूज़ करेंगे और उसको हम देखेंगे कि क्या चेंज आएगा डाउन सेल और नेल्सन सेल में। NaCl down cell में मोल्टन फॉर्म में यूज़ किया गया है, याद रखने वाली बात है, और नेल्सन सेल में एक्वस फॉर्म में यूज़ करेंगे। जी डियर Students, तो व्हाइट बोर्ड की तरफ मूव करते हैं और कुछ MCQs डिस्कस कर लेते हैं। सो, हमारा पहला MCQ है, in Down cell if moisture is present then most likely products are. Students, अभी आपने डाउन सेल की प्रोडक्ट्स पढ़ी, sodium metal and chlorine gas. Moisture के आने से प्रोडक्ट पे कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। हाँ, अगर NaCl का आप प्रॉपर एक्वस सोल्यूशन तैयार करते हैं, लाइक उसमें अगर आप पानी ऐड करते हैं, मॉइस्चर नहीं वाटर लिक्विड स्टेट में ऐड करते हैं, सोल्यूशन तैयार करते हैं, तो फिर आपके पास जो है वो NaOH तैयार होगा। उसके अलावा Students क्लोरीन गैस तैयार होगी, हाइड्रोजन गैस तैयार होगी, और ये नेल्सन सेल के अंदर आप पढ़ोगे नेक्स्ट लेक्चर के अंदर। मॉइस्चर के आने से कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो right answer is alpha. If the manufacture of sodium chloride is fused with calcium chloride to, यानी कि अगर मैन्युफैक्चरिंग करनी है Sodium की तो Sodium क्लोराइड को कैल्शियम क्लोराइड के साथ मिला के फ्यूज़ किया जाता है। Students अभी आपने लेक्चर में ही पढ़ा, इसका काम क्या होता है, decrease the melting point of NaCl। और ये कैल्शियम क्लोराइड क्या करता है, Sodium क्लोराइड के अंदर स्ट्रक्चरल चेंज करता है। क्या चेंज करता है, स्ट्रक्चरल चेंज करता है, स्ट्रक्चरल चेंज करता है। जी dear students, next, sodium does not show plus two oxidation state because of it. Sodium जो है वो plus two oxidation state show नहीं करता, उसकी क्या वजह है Students? उसकी वजह बड़ी सिंपल है कि Sodium जो है उसके पास फर्स्ट शेल के अंदर डियर Students कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं आप सब जानते हैं। फर्स्ट शेल में उसके पास दो, फिर आठ, फिर एक। वो एक इलेक्ट्रॉन लूज करने के बाद अपने बाहर वाले शेल में Students कितने इलेक्ट्रॉन्स अक्वायर करता है, आठ। इसका मतलब वो इंतहाई स्टेबल हो चुका है। सो, अब वो सेकंड इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए, यानी कि आठवें इलेक्ट्रॉन में से मज़ीद एक और इलेक्ट्रॉन निकालने के लिए बहुत ज़्यादा एनर्जी रिक्वायर्ड है जो नॉर्मली पॉसिबल नहीं है। तो आप कह सकते हैं very high second ionization potential, ये वजह है कि Sodium पे प्लस टू चार्ज नहीं आता। The right answer is beta. Ji students, next MCQ है Down cell is used to prepared. अभी आपने पढ़ा डाउन सेल किस काम आता है Students, Sodium मेटल को प्रिपेयर करने के लिए। I really hope students कि ये MCQs मदद करेंगे आपको, पेपर में आ सकते हैं।
So students, तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिएगा। टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।